हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel YouTuber netra में। दोस्तों हम बात करेंगे Autorefractometer के बारे में, जो आप लोग चश्मे के पावर निकालने वाली मशीन के बारे में भी जानते होंगे। आपने कभी ना कभी अपनी आंखों की टेस्टिंग कराई होगी, आप घर परिवार में किसी का आंख टेस्ट कराए होंगे तो इस मशीन को देखे होंगे। तो यह कैसे वर्क करती है, कैसे चंद समय में ही आपके चश्मे का पावर दे देती है, तो उसके बारे में हम बात करेंगे। तो इसमें कुछ कंपोनेंट्स हैं जो वर्क करते हैं चश्मे के पावर निकालने में, तो उन कंपोनेंट्स के बारे में हम आपको बताएंगे। तो पहला कंपोनेंट्स होता है IR, जो कि Infrared के नाम से जाना जाता है। और दूसरा है हमारा टारगेट। उस पर एक टारगेट आता है सामने देखने के लिए, तो वह टारगेट बहुत ही महत्वपूर्ण काम करता है। और तीसरा आपका है लेंस। उसके अंदर जो लेंस लगा होता है वह चश्मे के पावर निकालने में बहुत ही सहायक होता है। तो दोस्तों अब हम बात करेंगे यह मशीन कैसे कार्य करती है। तो जब हम इसके ऊपर चिन्ह रखते हैं तो हमको एक टारगेट दिखाई देता है। तो टारगेट के बाद अब हमारा काम करता है IR। IR यानी कि इंफ्रारेड। दोस्तों और कोई लाइट यूज हो सकती थी, लेकिन IR को ही इसमें सेलेक्ट किया गया है। जब हम देखते हैं टारगेट को, तो टारगेट के बाद उसके अंदर जाता है IR। अब IR हमारे आंखों के अंदर एक इमेज जनरेट करता है, तो वह इमेज का रिफ्लेक्शन होता है। तो रिफ्लेक्शन जब होगा तो जो इमेज सामने बनती है, जो पहले आँख के अंदर इमेज बना हुआ है और जो रिफ्लेक्शन के माध्यम से इमेज बन रही है, अगर वह दोनों सेम है तो आँख के अंदर कोई Refractive एरर नहीं है, तो वह कंप्यूटर रीडिंग में देता है कि चश्मे का पावर 0 है या नेगलेक्ट है। अब उसके बाद जब ये दोनों इमेज सेम होते हैं, उसके बाद हमारा क्या काम करता है, लेंस। लेंस मूव करने लगता है। तो जो इमेज आँख के अंदर बन रही थी, उसके बाद लेंस जो मूव करता है तो उसको वह इमेज को क्लियर करने की कोशिश करता है। जहाँ पे वह इमेज क्लियर होती है, उसके बाद में उसका एक एक्सियल लेंथ ये कंप्यूटर ऑटोमेटिक निकाल लेता है कि इमेज कितनी दूरी पर और कितने डिस्टेंस पे कितने डायप्टर के पावर को एडजस्ट कर पा रहा है या कितने पावर के लेंस को बना रहा है, चाहे वह सिलेंडर हो चाहे वह स्फेयर हो, तुरंत के तुरंत वह रीड कर लेता है। तो दोस्तों अब उसी को वह कंप्यूटर की भाषा में एक प्रिंट के माध्यम से सामने रख देता है, जो कि वह कंप्यूटर का नंबर निकल के आ जाता है। उसी के माध्यम से चश्मे का पावर दिया जाता है। तो दोस्तों हमने आपको बताया कि यह मशीन कैसे काम करती है। इसमें तीन कंपोनेंट्स वर्क करते हैं। नंबर 1 IR, दूसरा होता है आपका टारगेट और तीसरा हमारा लेंस। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, रेड वाला बटन दबाकर बगल में एक बेल आइकन आएगा उसको प्रेस कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए, क्योंकि इस मशीन को जब देखते हैं तो मन में एक ख्याल आता है या Autorefractometer कैसे वर्क करती है, तो लोग जानने की कोशिश करते हैं। हमने भी यूट्यूब पर सर्च किया, बहुत सारे वीडियो हैं, लेकिन वह हिंदी में पूरा डिटेल में नहीं था, इसलिए हमने इसको वीडियो बनाया, आपके सामने रखा। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए ताकि अधिक से अधिक लोगों को इसकी जानकारी हो सके।